नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आपके साथ शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, आप लोगों ने इस न्यूज़ को यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर काफ़ी जगह देखा होगा और वहां पर सीधा सीधा कहा जा रहा है कि वर्ग तीन में सभी अभ्यर्थियों को पचहत्तर अंक पर मिलेगी नियुक्ति, लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है। यदि आप इस तरीके के वीडियो देखकर उन पर क्लिक कर रहे हैं तो ये समझिए कि आपको सही जानकारी तो दी ही नहीं जा रही, लेकिन उसके माध्यम से आपको गुमराह भी किया जा रहा है। इसलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको सच का सामना कराने वाला हूं और आपको सही जानकारी बताने वाला हूं कि क्या वाकई में पचहत्तर अंक पर नियुक्ति मिलेगी और किन छात्रों को मिलेगी नियुक्ति, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और जिन छात्रों को वर्ग तीन में नियुक्ति मिलेगी उनके माध्यम से क्या वर्ग तीन में बाईस सौ पद कम हो जाएंगे क्या नहीं, क्योंकि आप जैसे ही वीडियो देख लेते हैं, थंबनेल देखा, आप लोग वीडियो ओपन कर लेते हैं और आपको लगता है कि ये बात सच है, लेकिन जब अंदर जाते हैं तो और कुछ मिल जाता है। तो इस बात को समझने लायक है, जरा देखिएगा बात क्या है पचहत्तर अंक वालों की, इसको समझ लो आप सबसे पहले। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती सत्रह से शुरू होगी, यानी सत्रह नवंबर से। अनुकंपा वालों को मिलेगी पहली प्राथमिकता, यानी ऐसे छात्र छात्राएं जो आज भी अनुकंपा नियुक्ति में ज्वाइनिंग उनको नहीं मिल पाई, उनको ही मिलेगा पचहत्तर अंक पर नियुक्ति, ना कि सभी को। ठीक है, आगे देखेंगे, प्राथमिक शिक्षक के लिए ऑनलाइन भर्ती की प्रक्रिया सत्रह नवंबर से शुरू की जा रही है। भर्ती में पहली प्राथमिकता अनुकंपा नियुक्ति वालों को दी जाएगी। लोक शिक्षण संचालनालय डीपीआई के अधिकारियों के मुताबिक अन्य अभ्यर्थियों की तरह मेरिट सूची का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, यानी जैसे सभी छात्र छात्राओं की एक मेरिट लिस्ट बनेगी, उस मेरिट लिस्ट में ये जो अनुकंपा नियुक्ति वाले हैं उनका कोई लेन देन नहीं होगा। यदि उनने पचहत्तर अंक लेकर आए हैं तो उनको ज्वाइनिंग मिलना हंड्रेड परसेंट तय है। ठीक है, आगे बात करें कि प्रक्रिया शुरू होते ही क्वालिफाई अभ्यर्थियों को नियुक्ति दे दी जाएगी। जैसे ही आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाती है इनको नियुक्ति मिल जाएगी, क्योंकि इनके पचहत्तर अंक हैं और ये लोग इसके हकदार हैं, क्योंकि अनुकंपा नियुक्ति वालों को ज्वाइनिंग पहले मिलनी चाहिए। ठीक है, आगे बात करें कि अधिकारियों का कहना है कि शिक्षा का अधिकार कानून आरटीई लागू होने के बाद आपकी बात करें तो डीएड बीएड के साथ ही पात्रता परीक्षा पास करना अनिवार्य हो गया है। इसके साथ में आरटी एक्ट दो हज़ार दस में लागू हुआ था, उसके बाद प्राइमरी शिक्षक, जो बात करें प्राइमरी शिक्षकों की, प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती परीक्षा नहीं होने के कारण दो हज़ार से अधिक मामले लंबित होने से इनकी नियुक्ति सारी प्रक्रिया है जो वो पूरी हो चुकी है। कहने का मतलब ऐसा है कि दो हज़ार से अधिक, यानी मान के चलो इक्कीस सौ बाईस सौ पद हैं, तो अब यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि मध्य प्रदेश में जो वर्ग तीन के टोटल पद हैं अठारह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस, क्या उन पदों में से ही ये दो हज़ार पद जाएंगे अनुकंपा नियुक्ति वालों के? यदि उनमें से ये दो हज़ार पद माइनस होते हैं तो सोलह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पदों पर ही भर्ती होने वाली है। याद रखिएगा अठारह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पदों पर नहीं होगी। आगे बात करें 17 नवंबर तक आदेश जारी कर दिए जाएंगे। प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती के लिए स्कूल शिक्षा विभाग के सात हजार चार सौ उनतीस एवं जनजातीय कार्य विभाग के ग्यारह हजार अंठानवे पदों पर संयुक्त काउंसलिंग के माध्यम से भर्ती की कार्रवाई की जा रही है। ये बात तो सच है, लेकिन यहाँ पर अब सच बात यह है कि क्या सोलह हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती होगी, क्योंकि अब ये जो अनुकंपा नियुक्ति वाले छात्र छात्राएं ये भी निकल जाएंगे। तो यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया होगी, अच्छी बात है, लेकिन पद कम होते नजर आ रहे हैं। आगे बता दें कि अधिकारियों ने बताया है कि प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती में यह बदलाव शिक्षा का अधिकार अधिनियम आरटीई के तहत किया गया है। आरटीई के तहत स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों के पास बीएड डीएड की डिग्री होना अनिवार्य है, साथ ही पात्रता परीक्षा में क्वालिफाई होना जरूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बिल्कुल भ्रमित नहीं होना है। ये पचहत्तर अंक वाली जो बात कही जा रही है वो उन छात्रों के लिए कही जा रही है जिनको अनुकंपा के माध्यम से नियुक्ति मिलना है। याद रखिएगा, आपको गुमराह बिल्कुल नहीं होना है, सही चीज को समझना है, सही चीज को जानना है। आपको थंबनेल देखकर वीडियो पर क्लिक नहीं करना है। यदि इस तरीके से पर क्लिक करोगे तो आप गुमराह रहोगे, क्योंकि ऊपर कुछ अंदर कुछ, ये परेशानी आपके साथ हमेशा बनी रहेगी। इसलिए सही चीज को समझें, सही चीज को जानें, क्योंकि आने वाले भविष्य के आप शिक्षक हैं और।